Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, MCC का रूल ये है कि स्टेट counseling का हर एक राउंड ऑल इंडिया राउंड के बाद कंडक्ट होगा। जैसे पहले ऑल इंडिया का first round होगा, उसके बाद स्टेट का first round होगा, उसके बाद ऑल इंडिया का second राउंड होगा, उसके बाद स्टेट का second राउंड होगा, फिर ऑल इंडिया का mop up राउंड होगा, उसके बाद स्टेट का mop up राउंड होगा, फिर ऑल इंडिया का stray vacancy round होगा, उसके बाद स्टेट का stray vacancy round होगा। इसी के अकॉर्डिंग एनएमसी ने पहले एक ऑल इंडिया का और स्टेट counseling के लिए शेड्यूल जारी किया था, मगर MCC का शेड्यूल एक्सटेंड होने के कारण स्टेट का शेड्यूल भी अभी एक्सटेंड होगा, क्योंकि पहले स्टेट का शेड्यूल वही था। स्टेट्स ने अपना शेड्यूल second राउंड के लिए किसी किसी स्टेट ने उसी के अकॉर्डिंग जारी भी किया था, लेकिन MCC का शेड्यूल एक्सटेंड होने के बाद स्टेट्स ने वो शेड्यूल एक्सटेंड नहीं किया था। तो अभी स्टेट का भी जो counseling शेड्यूल है वो एक्सटेंड होगा और वो MCC के राउंड के अकॉर्डिंग होगा। तो MCC ने सभी स्टेट counseling अथॉरिटी को, डीजीएचएस ने सभी स्टेट counseling अथॉरिटी को एडवाइजरी जारी की है, जिसमें यह कहा गया है कि स्टेट भी अपना जो counseling शेड्यूल है उसको रीशेड्यूल करें, वो MCC के राउंड्स के अकॉर्डिंग उसको रीशेड्यूल करें, यानी कि उसको थोड़ा सा वो एक्सटेंड करें, रिवाइज करें। तो एक तो MCC ने ये नोटिस दिया है और सभी स्टेट्स अथॉरिटी, counseling अथॉरिटी को एडवाइजरी जारी की है। इसके अलावा एक नोटिस एनआरआई के रिगार्डिंग है, जो कैंडिडेट एनआरआई कैटेगरी में चेंज करना चाहते हैं, जो जनरल से एनआरआई चेंज करना चाहते हैं, वो 13 फरवरी 22 तक चेंज कर सकते हैं। उनको मेल भेजना है डॉक्यूमेंट्स के साथ, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स हैं, कैसे कैसे मेल भेजना है, वो मैं पहले के वीडियो में भी बता चुका हूं। जब first round के अंदर कैटेगरी चेंज का ऑप्शन आया था एनआरआई से, सॉरी जनरल से एनआरआई के लिए, उसमें भी बता चुका हूं और इसमें भी ये पूरा लिखा हुआ है कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको मेल करने हैं। ये इसके अकॉर्डिंग अगर आप जनरल से एनआरआई कैटेगरी चेंज करना चाहते हैं तो इसमें कर सकते हैं। तो ये एक जानकारी थी MCC के और ऑल इंडिया के स्टेट्स, सॉरी ऑल स्टेट्स के counseling शेड्यूल के बारे में। बाकी अपडेट्स जैसे मिलेंगी हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।